नमस्कार दोस्तों, study today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में Class 9 के Science के VVI 20 objective question को देखने वाले हैं, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों में शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं Class 9 Science के vvi objective question को। पहला क्वेश्चन गिवन है, निम्न में कौन पदार्थ है? ऑप्शन देखिए, कुर्सी, विचार, शीत और गंध है। तो चलिए हम पहले जान लेते हैं पदार्थ किसे कहा जाता है। देखिए पदार्थ जो वस्तुएं कुछ स्थान अर्थात आयतन घेरती है तथा जिसका अपना द्रव्यमान होती है उसे क्या कहा जाता है? उसे पदार्थ कहा जाता है। तो कुर्सी को देखिए, कुर्सी यानी कुछ स्थान घेर सकती है अर्थात आयतन होती है तथा इनका अपना द्रव्यमान होती है, यानी कुर्सी का द्रव्यमान होगा और आयतन घेर सकती है, तो कुर्सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए विचार, शीत और गंध ये पदार्थ नहीं होगा, तो इसका राइट आंसर कुर्सी हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 को देखिए। क्वेश्चन नंबर 2, किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है? ठोस में, द्रव में, गैस में या इनमें से कोई नहीं? तो देखिए जो वस्तु होता है उसकी तीन अवस्था होती है, एक होता है ठोस और एक होता है द्रव और एक होता है गैस। तो ठोस में क्या होता है? ठोस में, ठोस में जो अणुओं होती है अर्थात अणुओं की जो स्थिति होती है वो पास-पास होती है, बहुत ही पास-पास होती है, जिसके कारण आकर्षण बल बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है। आकर्षण बल बहुत ज़्यादा होता है, ये अणु गति नहीं कर सकती, इन्हें बहुत ज़्यादा ताप देना पड़ेगा, जिसके कारण अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है ठोस में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ठोस हो जाएगा, क्योंकि ठोस में जो अणुओं की स्थिति होती है वो बहुत ही पास-पास होती है, जिसके कारण आकर्षण बल बहुत ज़्यादा होता है। तो इसका राइट आंसर ठोस हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 को देखिए। क्वेश्चन नंबर 3, 300 के, के अर्थात केल्विन तापक्रम बराबर है, तो 300 के हमें सेल्सियस में निकालना है, तो 300 के केल्विन बराबर हो जाएगा सेल्सियस में 300 माइनस करेंगे 273, 273 को माइनस करेंगे तो बराबर होगा देखिए 7 होगा, 27 डिग्री सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, 27 डिग्री सी हो जाएगा।
तो इसका राइट आंसर 27 डिग्री सी हो जाएगा। अब चलिए एक एग्जांपल के थ्रू इसका राइट आंसर 27 हो जाएगा। मान लीजिए 25 डिग्री सी गिवन है क्वेश्चन एग्जाम में और आपको निकालना है केल्विन में, तो आप कैसे निकालेंगे? तो 25 डिग्री सेल्सियस बराबर होगा 25 के साथ हम ऐड करेंगे 273 को, तो इसका राइट आंसर निकल जाएगा केल्विन में। 25 डिग्री सी को हमें केल्विन में निकालना था, तो हम 25 डिग्री के साथ 273 डिग्री ऐड करेंगे तो निकल जाएगा केल्विन में। और 300 के 300 के है तो हमें सेल्सियस में निकालना है, तो यहाँ माइनस करेंगे 273 को, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर गिवन है, निम्न में किसके कारण गर्मियों में घड़े का जल ठंडा होता है? तो ऑप्शन देखिए, वाष्पीकरण, ऊर्ध्वपातन, संगलन या संघनन। चलिए हम समझते हैं इसका राइट आंसर तो वाष्पीकरण होगा। हम इसको थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए घड़े में अनेक छिद्र होते हैं। देखिए मान लीजिए ये एक घड़ा है तो इसमें अनेक छिद्र होता है, ठीक है, इसमें अनेक छिद्र होता है, तो जिनके द्वारा जल की ऊष्मा से ही वाष्पीकरण हो जाता है, ठीक है, इसीलिए जल ठंडा हो जाता है। यानी घड़े में क्या होता है, अनेक छिद्र होता है और उन छिद्रों के द्वारा जल की ऊष्मा से ही बाष्पीकरण हो जाता है, जिसके चलते जल ठंडा हो जाता है। तो इसका राइट आंसर बाष्पीकरण होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव को देखिए। क्वेश्चन नंबर फाइव, बर्फ का गलनांक है, बर्फ का गलनांक है। देखिए बर्फ का गलनांक, पहले आप जान लीजिए कि गलनांक क्या होता है। जिस तापमान पर ठोस पिघलकर द्रव में बदल जाता है उसे गलनांक कहते हैं। गलनांक किसे कहा जाता है ना, जिस तापमान पर ठोस पिघलकर द्रव में बदल जाता है उसे गलनांक कहते हैं। तो बर्फ का गलनांक होता है 273 केल्विन होता है। यहाँ पर सी को काट दीजिएगा, केल्विन होगा, 273 केल्विन होगा इसका राइट आंसर, अर्थात 273, 273.16 होता है, 273.16 केल्विन होता है। अगर हम पॉइंट को हटा दें तो इसका राइट आंसर 273 केल्विन होगा, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन टू होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, जल अणु में प्रयुक्त तत्वों के परमाणुओं की संख्या का अनुपात है। हमें पूछा है जल अणु में, देखिए एच टू ओ ये क्या है, एक अणु है यानी जल अणु है, तो इसमें प्रयुक्त तत्वों के परमाणुओं की संख्या, ध्यान से पढ़िएगा, परमाणुओं की संख्या लिखा गया है, अर्थात परमाणु देखिए हाइड्रोजन दो है तो दो होगा और अनुपात ऑक्सीजन वन है तो दो अनुपात वन होगा इसका राइट आंसर, इसका अनु-, इसका राइट आंसर दो अनुपात वन होगा। अगर हमें पूछता, अगर हमें द्रव्यमान अनुपात पूछता तो क्या होता, अगर हमें द्रव्यमान अनुपात पूछा जाए तो क्या होगा, देखिए हाइड्रोजन यानी कि वन गुना दो होगा, ठीक है। द्रव्यमान हाइड्रोजन का वन और दो है तो वन गुना दो, और अनुपात क्या होगा, ऑक्सीजन का द्रव्यमान सोलह होता है, ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक आठ होता है और द्रव्यमान कितना होता है, सोलह होता है। तो इसको देखिए दो रेशियो दो अनुपात सोलह यानी कि वन अनुपात आठ हो जाता। अगर द्रव्यमान अनुपात पूछता तो वन अनुपात आठ हो जाता, लेकिन हमें पूछा है परमाणुओं की संख्या का अनुपात, इसलिए दो अनुपात वन होगा। इसका राइट आंसर वन ही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिए। क्वेश्चन नंबर सेवन गिवन है, बेकिंग पाउडर यानी खाने वाला सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है। तो रासायनिक सूत्र हमें बेकिंग पाउडर का पूछा है। देखिए N A two C O three ये सोडियम कार्बोनेट होता है, N A H C O three ये सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है, N A C L sodium chlorine sodium chloride होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होगा, यानी ऑप्शन टू होगा, sodium hydrogen carbonate. Note note कर लीजिएगा, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होगा, sodium hydrogen carbonate N A H C O three sodium hydrogen carbonate या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट भी इसे कहा जाता है। और याद रखिएगा, चलिए इसको थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए इसका जो प्रयोग किया जाता है परीक्षा में पूछा जाता है, एंटासिड के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। एंटासिड के रूप में अर्थात अर्थात पेट में अम्ल की अधिकता को उदासीन करता है, अर्थात पेट में जब अम्ल अम्ल की अधिकता हो जाती है तब हमें बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। अब देखिए इसका भी प-, अगर परीक्षा में N A two C O three पूछा जाए तो आप आंसर क्या दीजिएगा। तो चलिए इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। N A two C O three अर्थात सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट इसे कहा जाता है, sodium carbonate N A two C O three जल की स्थायी कठोरता को दूर करने में इसका प्रयोग किया जाता है। और याद रखिएगा इसको क्या कहा जाता है, इसको धवन सोडा कहा जाता है, इसको धवन सोडा कहा जाता है। N A two C O three dot ten H two O भी होता है, और या फिर N A two C O three sodium carbonate यानी कि धवन सोडा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट को देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, बुझा हुआ चूना में उपस्थित तत्व के नाम है। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि बुझा हुआ चूना का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है। बुझा हुआ चूना, हमें बिना बुझा हुआ चूना नहीं पूछा है, बुझा हुआ चूना पूछा है, अर्थात कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, C A O H whole twice होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। हमें बुझा हुआ चूना पूछा है, बिना बुझा हुआ चूना नहीं पूछा है, इसलिए इसमें देखिए कैल्शियम है, ऑक्सीजन है और हाइड्रोजन है, तो कौन सा ऑप्शन में है। चलिए इसको, इसको साइड में लिख देता हूं, C A O H whole twice होता है, बिना बुझा हुआ चूना, बुझा हुआ चूना, बुझा हुआ चूना, C A O H whole twice, यानी इसमें कैल्शियम है, ऑक्सीजन है और हाइड्रोजन है, यानी ऑप्शन टू होगा इसका राइट आंसर। अगर हमें बिना बुझा हुआ चूना पूछे तो उसका फॉर्मूला होता है सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड होता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन टू होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए। Question number nine, N A C L का सूत्र इकाई द्रव्यमान है। हमें इकाई एन ए सी एल अर्थात सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोरीन, ठीक है, N A C L, sodium N A C L, हमें क्या पूछा है कि इकाई द्रव्यमान, ठीक है, इकाई द्रव्यमान पूछा है तो एन ए सी एल। तो चलिए हम यहाँ पर यहाँ पर राप कर देते हैं। यहाँ पर देखिए सोडियम एन ए और सी एल है, तो एन ए का जो परमाणु द्रव्यमान होता है, देखिए एन ए का परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है और द्रव्यमान तेईस होता है, और सी एल का परमाणु अर्थात क्लोरीन, सी एल अर्थात क्लोरीन, क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना होगा, सत्रह होगा, और परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव होता है। तो इसको इसको अगर हम ऐड करेंगे तो कितना होगा, फाइव होगा, पॉइंट एट और फाइव, फिफ्टी एट पॉइंट फाइव। तो देखिए कौन सा ऑप्शन में है, फिफ्टी एट पॉइंट फाइव अर्थात ऑप्शन नंबर वन में है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन वन होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन को देखिए। क्वेश्चन नंबर टेन, कैथोड किरणें प्रवाह है, कैथोड किरणें प्रवाह है तो इलेक्ट्रॉनों के, प्रोटॉनों के, न्यूट्रॉनों के या परमाणुओं के, इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनों के। ऑप्शन वन होगा राइट आंसर, कैथोड किरणें प्रवाह है इलेक्ट्रॉनों के। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, प्रोटॉन का आविष्कार किसने किया? ऑप्शन है J J Thomson, Goldstein, Chadwick, Ernest Rutherford. इसका राइट आंसर गोल्डस्टीन होगा। गोल्डस्टीन ने प्रोटॉन का आविष्कार किया। देखिए प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, यानी प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है। प्रोटॉन का द्रव्यमान एक इकाई होता है और इसका आवेश पॉजिटिव होता है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नगण्य और आवेश आवेश क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। जे जे थॉम्सन ने देखिए इलेक्ट्रॉन की खोज की, जे जे थॉम्सन ने, ठीक है, चैडविक ने नेट न्यूट्रॉन की। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में गिवन है परमाणु के चौथे कोष में यानी एन एन में अधिक से अधिक कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। तो चलिए इसको डिस्कस कर लेते हैं। देखिए याद रखिएगा किसी कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या टू एन स्क्वायर से रिप्रेजेंट किया जाता है, यानी ये फॉर्मूला होता है टू एन स्क्वायर। एन क्या है, स्मॉल एन क्या है ना, कोषों की संख्या है। तो चलिए इसको देखते हैं कितना, देखिए के होता है, एल होता है, एम होता है और एन होता है, ठीक है। के कोष में कितना होगा, हमें पूछा है एन कोष में, चलिए हम निकालते हैं। के कोष में क्या होगा, टू एन स्क्वायर होता है, यानी टू इंटू एन स्क्वायर यानी कि वन स्क्वायर होगा कोषों की संख्या, तो कितना होगा, दो होगा, ठीक है। अब देखिए एल कोष में कितना होगा, अधिक से अधिक इलेक्ट्रॉन, तो एल दो गुना दो स्क्वायर होगा, क्योंकि एल, एल जो कोषों की संख्या है वो दो है, तो कितना होगा, दो गुना दो स्क्वायर यानी कि चार दूनी आठ, यानी आठ हो जाएगा। एल में कितना होगा, आठ होगा, एल में कितना होगा, आठ होगा, और के में दो होगा, और देखिए एम में कितना होगा ना, दो गुना तीन का स्क्वायर अर्थात नौ दूनी अठारह होगा, एम में अठारह होगा, और एन में हमें पूछा है तो दो गुना एन अर्थात फोर स्क्वायर होगा, फोर स्क्वायर यानी कि सोलह दूनी बत्तीस होगा। तो हमें क्या पूछा है, एन कोष में अधिक से अधिक कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, तो इसका राइट आंसर बत्तीस होगा, इसका राइट आंसर बत्तीस होगा। देखिए के कोष में कितना दो, एल कोष में आठ अधिक से अधिक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, और एम कोष में अठारह और एन कोष में बत्तीस अधिक से अधिक इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। तो इसका जो याद रखिएगा दो आठ अठारह और बत्तीस होता है, ये एन कोष में होता है बत्तीस, तो इसका राइट आंसर होगा कितना, बत्तीस होगा। तो ऑप्शन को देख लेते हैं, ऑप्शन फोर है, ऑप्शन फोर में गिवन है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन फोर होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में गिवन है six C twelve, six C twelve, इसका मतलब क्या है, ये सिक्स जो है देखिए इसका मतलब क्या होता है, सी लिखा गया है, नीचे सिक्स लिखा गया है, ऊपर बारह लिखा गया है, ये द्रव्यमान संख्या होता है। और ये क्या होता है, ये जो सिक्स होता है इसे परमाणु क्रमांक कहा जाता है या फिर परमाणु संख्या। सी यानी कार्बन, कार्बन का जो परमाणु संख्या होता है वो सिक्स होता है और बारह क्या होता है, द्रव्यमान होता है। तो इसका राइट आंसर ट्वेल्व हो जाएगा। हमें पूछा है द्रव्य कार्बन की द्रव्यमान संख्या, तो बारह हो जाएगा। याद रखिएगा जो द्रव्यमान संख्या होता है, द्रव्यमान संख्या बराबर क्या होता है, इसको भी याद रखिएगा, एक्स्ट्रा पॉइंट है। द्रव्यमान संख्या बराबर होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है, और परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉनों की संख्या होता है और प्रोटॉनों की संख्या बराबर इलेक्ट्रॉनों की संख्या होता है। ये जो सिक्स होगा यही इलेक्ट्रॉन होगा और यही प्रोटॉन होगा और यही परमाणु संख्या भी होगा। तो इसका राइट आंसर कितना होगा, ट्वेल्व होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, और इसको याद रखिएगा पर द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है, द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है। प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता है, धन कोई चार्ज नहीं होता है, याद रखिएगा, न्यूट्रॉन पर और इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखिए।
चाल का मूल मात्रक है, चाल का मूल मात्रक है। सबसे पहले आप जान लीजिए कि चाल क्या होती है। चाल एक अदिश राशि होती है, चाल एक अदिश राशि होता है। किसी भी दिशा में इकाई समय में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को चाल कहा जाता है। किसी भी समय में, किसी भी दिशा में इकाई समय में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को चाल कहा जाता है और चाल अदिश राशि होता है और इसका मूल मात्रक मीटर पर सेकंड होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 को देखिए। क्वेश्चन नंबर 15, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। ऑप्शन देखिए, तंत्रिका कोशिका, गुर्दे की कोशिका, यकृत कोशिका, पेश पेशी कोशिका। इसका राइट आंसर तंत्रिका कोशिका होगा, ऑप्शन 1 होगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली कहते हैं। वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली किसे कहा जाता है? चलिए इसको डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, एक कोशिका है, कोशिका के बाहर एक झिल्ली होता है जिसे कहा जाता है प्लाज्मा झिल्ली या फिर कोशिका झिल्ली। ये जो कोशिका झिल्ली होता है, ये जो कोशिका झिल्ली होता है, कोशिका की सबसे बाहरी झिल्ली होता है जो कोशिका के घटकों को बाहरी पर्यावरण से अलग करती है। और यह झिल्ली यानी कोशिका झिल्ली कुछ ही पदार्थों को यानी कुछ ही पदार्थों को अंदर अथवा बाहर आने जाने देती है, इसलिए इसे वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली कहा जाता है। अर्थात इसका राइट आंसर कोशिका झिल्ली होगा। कोशिका झिल्ली क्या है? कोशिका की सबसे बाहरी झिल्ली होता है, इसीलिए इसे वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली कहा जाता है। इसका राइट आंसर 3 होगा, यानी कोशिका झिल्ली को कहा जाता है वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कोशिका के किस अंगक में एटीपी बनता है? एटीपी, एटीपी का फुल फॉर्म अगर परीक्षा में पूछ ले, पूछ लिया जाए तो देखिए एटीपी यानी कि इसका फुल फॉर्म होता है, नोट कर लीजिएगा, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया, और माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? परीक्षा में पूछा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell कहा जाता है, यानी कोशिका का ऊर्जा घर कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया। याद रखिएगा माइटोकॉन्ड्रिया ही एटीपी के रूप में कोशिका को ऊर्जा प्रदान करता है, तो इसका राइट आंसर माइटोकॉन्ड्रिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 को देखिए। क्वेश्चन नंबर 18, जिस मृदुता की कोशिकाओं में हरित लवक पाया जाता है उसे कहते हैं दृढ़ ऊतक कहा जाता है, क्लोरेनकाइमा कहा जाता है, पर्णहरित कहा जाता है या स्थूल कोण ऊतक कहा जाता है। इसका राइट आंसर क्लोरेनकाइमा, क्लोरेनकाइमा होगा इसका राइट आंसर, याद रखिएगा क्लोरेनकाइमा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर 19, दो अस्थियों को जोड़ने वाला ऊतक कहलाता है। दो अस्थियों को जोड़ने वाला ऊतक कहलाता है उसे देखिए एक ट्रिक होता है, याद रखिएगा, बी बी लाल, यानी कि बी से बोन और बी से बोन यानी अस्थि, बोन टू बोन लिगामेंट, यानी इसका राइट आंसर लिगामेंट होगा। बी बी लाल यानी बोन टू बोन को कौन जोड़ता है? लिगामेंट जोड़ता है। और टेंडन क्या करता है? अगर परीक्षा में टेंडन पूछा जाए, टेंडन क्या करता है ना, अस्थि और मसल को जोड़ता है, याद रखिएगा। क्या बोन और मसल को जोड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका राइट आंसर लिगामेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूंगफली और बादाम के छिलकों में पाए जाते हैं। मूंगफली और बादाम के छिलकों में क्या पाया जाता है? स्क्लेरिट्स पाया जाता है। ऑप्शन थ्री हो जाएगा राइट आंसर, स्क्लेरिट्स। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.